हेलो फ्रेंड्स, कल है भाई दूज का त्यौहार और सब अपने भाइयों के लिए बनाते हैं कुछ ना कुछ स्पेशल मिठाई। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही टेस्टी काजू रोल की रेसिपी, जिसे कोई बिगनर्स भी होगा वो भी बड़े आराम से बना लेगा। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ये हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं रेसिपी को। पसंद आए तो शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस मिठाई को बनाने के लिए दोस्तों मैंने ले लिए ये आधा कप काजू और इन्हें मैं एक मिक्सर जार में डाल लूँगी। आप चाहें तो काजू टुकड़ा भी ले सकती हैं। और अब इसी में ऐड कर रही हूँ मैं आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट। और अब इन दोनों चीज़ों को मिलाकर आपको इसको बारीक पीस लेना है। मिक्सी को थोड़ा सा पल्स मोड पे चलाइए। देखिए मैंने पल्स मोड पर नहीं चलाया तो थोड़ा सा ऑयल रिलीज़ हो गया काजू से। अब मैं ले रही हूँ एक कप फुल फैट वाला दूध। ये मेरे पास उबला हुआ दूध रखा था, पहले इसे आप उबलने के लिए रख दीजिए। अब जैसे ही उबाल आए आप इसमें डाल दें आधा cup milk powder. Milk powder मिठाई बनाने के लिए हो सके तो स्कीम्ड वाला ही लें, डेयरी वाइटनर ना लें। और अब इस मिल्क पाउडर को थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करें और अच्छे से घोल लें, जिससे इसमें कोई भी लम्स ना बचे। अच्छे से घोलना है आपको, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और अब इसी समय आप इसमें डाल दें आधा कप चीनी। चीनी को इस समय डाल देने से वो काफ़ी अच्छे से घुल मिल जाती है। बस अब आप इन सारी चीज़ों को डालकर करीब चार से पाँच मिनट पकाएं, जब तक कि हमारा जो मिक्स है वो थोड़ा सा गाढ़ा होना स्टार्ट ना हो जाए। हमने इसमें मिल्क पाउडर डाला है तो ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाता है। देखिए मैं इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका रही हूँ। करीब चार पाँच मिनट हो गए हैं तो आप देख सकते हैं कि कितना गाढ़ा ये हमारा जो दूध है वो हो चुका है। और अब इसी समय जो आपने वो नारियल और काजू का पेस्ट पीस कर रखा था वो इसमें ऐड कर दें और अच्छे से मिला लें इसको भी। आराम से बिल्कुल एकदम अच्छे से स्पैचुला को दबाते हुए मिलाएं, जिससे कोई भी लम्स इसमें ना पड़े। हालांकि ये पाउडर बहुत अच्छे से घुल मिल जाता है, बिल्कुल भी लम्स वाली समस्या इसमें नहीं होती। देखिए ये काफ़ी अच्छे से घुल चुका है। बस अब हमें इस मिक्स को दोस्तों तब तक पकाना है कि जब तक ये सारा जो मिक्सचर है वो पैन से सेपरेट ना होने लगे। और अब इसी समय मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच घी का। घी डालने से इस मिठाई का टेस्ट जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है और जो स्टिकीपन है वो वाली भी समस्या नहीं होती है। देखिए अब बस इसे कंटिन्यू चलाते हुए आप पकने दें। इस समय आप इसको बिल्कुल भी चलाना ना छोड़ें और गैस का फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई ना करें, क्योंकि मिल्क पाउडर है तो वो क-, बहुत ही जल्दी नीचे चिपकने लगता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। कंटिन्यू चलाते जाएं।
करीब तीन चार मिनट के बाद ये मिक्स काफ़ी जल्दी गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि काजू भी दूध में जाकर फूलते हैं और नारियल का पाउडर भी। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा पैन से सेपरेट भी होने लगा है ये मिक्स, लेकिन हमें इसे अभी और पकाना है जब तक कि ये बिल्कुल ऐसा इसका बिल्कुल जो हलवे जैसा टेक्सचर है वो थोड़ा सा और टाइट ना हो जाए। बस इसे कंटिन्यू चलाते रहें आप जब तक कि मिक्सचर पूरी तरह से पैन से अलग ना होने लगे और जो घी डाला था वो थोड़ा सा घी ना दिखने लगे। देखिए हमारा मिक्स पैन से बिल्कुल अलग होने लगा है और हल्का हल्का घी भी नज़र आने लगा है। बस गैस का फ्लेम बंद कर दें आप। और अब इस मिक्स को पहले किसी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लें और थोड़ा सा फैलाकर पहले कम्प्लीटली ठंडा होने दें, तब हम इसका रोल बनाएंगे। देखिए मैंने इसे एक घंटा छोड़ दिया था और काफ़ी छूने लायक भी हो गया है और आप देख सकते हैं कि कितना टाइट मिक्स हमारा हो चुका है, जबकि अभी ये पूरी तरह से एकदम कूल डाउन वाली स्थिति में नहीं आया है, तब भी एकदम परफेक्ट मिक्स हमारा बनकर तैयार हुआ है। अब आप इसे किसी फॉयल या बटर पेपर पर इस तरीके से रख लें जिससे बिल्कुल भी ना चिपके। हालांकि हमने घी डाल दिया था तो ये मिक्स बिल्कुल भी हाथों पर नहीं चिपकता है। और इसका एक रोल बना लें। अब इस तरीके से पहले इसे बटर पेपर में रैप कर लें और तब आप थोड़ा सा इसे हाथों से घुमाएंगे तो ज़्यादा फाइन रोल हमारा बनकर तैयार होगा और इजीली बन भी जाएगा। देखिए इस तरीके से आप घुमा लें इसे, इससे जो ऊपर की सरफेस है वो एकदम से चिकनी हो जाएगी। देखिए आप देख सकते हैं अब हमारा परफेक्ट रोल बनकर तैयार हुआ है। अब इस रोल को आप करीब पंद्रह से बीस मिनट फ्रिज में रख दें, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे सेट होने में। देखिए और थोड़ा सा मैं इस पर कटा हुआ पिस्ता या बादाम, जो भी आप ड्राई फ्रूट पसंद करते हैं वो इस तरीके से डाल रही हूँ। वो अभी डालें जिससे अच्छे से आराम से वो सब इस पर चिपक जाए। और इस तरीके से आप इस रोल को इसमें कोट कर लें। इस तरह से लगे हुए ड्राई फ्रूट बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं जब आप इस रोल को बाद में कट करेंगे। देखिए काफ़ी अच्छे से हमने ड्राई फ्रूट को इसके ऊपर कोट कर लिया है। और अब इसे आधे घंटे के लिए आप फ्रिज में रख दें। देखिए मैंने इसे आधा घंटा रख लिया था और अब इसके ऊपर मैं गार्निश कर रही हूँ थोड़े से सिल्वर वर्क से, जिससे इस मिठाई का जो लुक है वो बिल्कुल मार्केट वाला आ जाए। लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो लगाएं, अदरवाइज ये ऐसे भी बहुत ही सुंदर दिखता है। सिल्वर वर्क को आप थोड़ा ध्यान से लगाएं क्योंकि बहुत ही नाजुक होता है और ये बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाता है। अब मैंने ले लिया थोड़ा सा ये ऑरेंज फूड कलर और इस तरीके से मैं छोटे-छोटे से डॉट्स लगा दूंगी। जब हम एक-एक पीस को कट करेंगे तो बहुत ही प्यारे ये नज़र आएंगे। डेकोरेशन आप अपनी मिठाई की कैसे भी कर सकते हैं, जैसा भी आइडिया आपको आ रहा हो उसी तरीके से आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। और बस अब आप इसके जितने मोटाई में पीस पसंद करते हैं सावधानी से उतनी मोटाई में इसके पीस कट कर लें। लेकिन एक चीज़ का ध्यान और रखें पीस कट करते समय कि आप जो चाकू है उसको एक या दो पीसेस कट करने के बाद किसी टिश्यू वगैरह से अच्छे से क्लीन ज़रूर करें बार-बार, जिससे हमारे जो सारे पीस हैं वो एकदम फाइन बनकर तैयार हों। इस तरीके से बस आप अपने मनपसंद पीस कट करते चले जाएं।
आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट मिठाई हमारी ये बनकर तैयार हुई है। तो लीजिए दोस्तों, मैंने सभी पीसेस को कट कर लिया है और आप देख सकते हैं कितने अच्छे हमारे काजू रोल बनकर तैयार हुए हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आए तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। तो इन त्योहारों पे आप भी बनाइए काजू की टेस्टी सी मिठाई। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।